नमस्कार, welcome back to my channel. तो आज जो मैं लेकर आई हूँ वीडियो वो है Hair Removal Wax, और वो भी बिल्कुल डिफरेंट। ये ख़ास तौर से उन लोगों की डिमांड पर है कि लोग कहते हैं हमारे घर में नींबू नहीं है कभी, या साइट्रिक एसिड नहीं है, विनेगर नहीं है, तो हम कैसे Hair Removal Wax बनाएं। तो आज जो मैं आपके लिए वैक्स लेकर आई हूँ वो स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट होती है और इसमें विटामिन ए और सी बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं और ये स्किन की स्वेलिंग को दूर करने में और स्किन को क्लीन करने में बहुत फ़ायदेमंद होती है। ये है इमली की वैक्स। इमली ज़्यादातर घरों में आसानी से मिल जाती है, तो हम आज इसी को बनाएंगे। इमली की वैक्स के लिए मैंने करीब दो टेबलस्पून इमली ली है और उसको एक कप पानी में डाल दिया है और पानी में डालकर इसको थोड़ा सा हम बॉईल कर लेंगे, जिससे कि ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। मैंने बिना बीज वाली इमली ली है और देखिए मैंने गैस पर इसको चढ़ा दिया है और इसमें थोड़ा-थोड़ा उबाल आने लग गया। जैसे ही उबाल आए गैस बंद कर दीजिए और थोड़ा सा इसको ठंडा होने दीजिए। जब ये गुनगुना रह जाए पानी तब इसको हाथ से हल्का सा मैश कर लें या चम्मच से कर लें। हमें इमली का पल्प नहीं चाहिए, सिर्फ उसका जो पतला पतला खट्टा पानी है वही चाहिए। ज़्यादा गाढ़ा गाढ़ा नहीं, जैसे हम चटनी में बनाते हैं तो उसका एकदम पल्प निकालते हैं वैसा नहीं चाहिए। इस तरह दबाकर इसका हल्का सा आप खट्टापन निकाल लें, चाहे हाथों से कर लें चाहे चम्मच से। फिर इस इमली के पानी को किसी दूसरी कटोरी में चलनी रखकर छान लें। ये देखिए मैंने थोड़ा सा मसल लिया है अच्छी तरह। बस इस तरह का पतला पतला पानी चाहिए हमको, क्योंकि इमली का सिर्फ खट्टा पानी चाहिए, हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा पानी नहीं चाहिए। मैंने चलनी रख लिया और एक बर्तन में इसको हम छान लेंगे। ये देखिए ये निकाल लिया इमली का पानी। और जितना ये पानी की क्वांटिटी होगी बराबर क्वांटिटी में ही हम चीनी लेंगे। ये करीब वन फोर्थ मेरी कटोरी है, तो इतना जितना मेरा पानी इमली का उतनी ही मैं चीनी नाप कर ले लूँगी और दोनों को बराबर मात्रा में रखेंगे। और फिर किसी कढ़ाई में, मैंने नीचे कढ़ाई रखी है उसमें इसको डाल लूँगी। आपको दिख रही होगी क्वांटिटी, आप किसी भी नाप से इसको नाप लें, चाहे कटोरी से चाहे ग्लास से, जिससे भी। मैंने इतनी सेम क्वांटिटी में शुगर ले ली है। इसको भी कढ़ाई में डाल लेंगे और अब मैं जला लूँगी गैस। गैस चलाकर इसको उबालेंगे हाई फ्लेम पर। हाई फ्लेम पर इसको जब तक कि चीनी घुल नहीं जाए, बीच-बीच में से चलाते जाएं, जिससे कि चीनी नीचे बैठ नहीं जाए। देखिए इससे पहले आपने इमली की वैक्स कहीं नहीं देखी होगी, मैं पहली बार आपको बनाना बता रही हूँ, क्योंकि मुझसे कई लोगों ने पूछा था कि हमारे घर में अगर नींबू नहीं होता है कई बार, या फिर, अ, विनीगर भी नहीं होता है, या साइट्रिक एसिड भी नहीं होता, तो हम कैसे बनाएं वैक्स। तो आप इमली से आसानी से बना सकते हैं। ये फ़ायदेमंद भी होती है स्किन के लिए और इजीली अपने घर में मिल जाती है। देखिए इसमें उबाल आने लग गया है।
इसको लगातार चलाते जाएं बीच-बीच में, जिससे चीनी नीचे बैठ नहीं जाए। इसके अलावा भी मैंने बहुत सारी करीब दस तरह की वैक्स बनाना बताई है, हर्बल वैक्स, और वो सभी बहुत अच्छी हैं स्किन के लिए। आपको जो सूट करे आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। जो भी स्किन के लिए अच्छी रहे आपके लिए वही आप बना सकते हैं। बहुत ईजी मेथड है। जब भी वैक्स बनाएं बहुत पेशेंस रखें, बहुत जल्दबाजी ना करें, क्यों क्योंकि वैक्स बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ इसमें जो मेन चीज़ है, जो उसकी मेन टिप है, वो है इसकी स्ट्रिंग, जिसे कि हम तार भी बोलते हैं। इसमें एक स्ट्रॉन्ग तार, मतलब एक से दो तार हमारे करीब बनने चाहिए, तभी अच्छी परफेक्ट वैक्स बनती है। और अगर कभी आपकी गाढ़ी हो जाए या आपकी वैक्स पतली रह जाए तो इसका मतलब वो ख़राब नहीं है। वैक्स को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई हुई है और अपने चैनल पर डाली हुई है। आप इसको जाकर देख सकते हैं और अपनी वैक्स को ठीक कर सकते हैं। वैक्स के तार को चेक करने का दो तरीका है। एक तो आप उंगली और अंगूठे के बीच इस तरह चिपका कर चेक कर सकते हैं, और दूसरा तरीका है किसी कटोरी में आप पानी डाल लें और उस पर दो ड्रॉप उसके अंदर वैक्स डालें, और अगर वैक्स घुले नहीं तो मतलब आपकी वैक्स परफेक्ट है। देखिए धीरे धीरे हमारी वैक्स गाढ़ी होने लग गई है। जैसे जैसे गाढ़ी होने लगे और आपको लगे कि थोड़ी थिक होने लगी है तो वैक्स को धीमा कर दें और एक उंगली और अंगूठे के बीच चेक करें। पर जब चेक करें तो पहले किसी कटोरी में डाल लें, गरम गरम ना छुएं, नहीं तो हाथ जल सकते हैं। देखिए आपको दिख रहा होगा ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। और अगर आपको लगे कि थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी हो रही है तो आप गैस को बीच में बंद करके भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि कई बार हम चेक करते हैं तब तक और उबल कर गाढ़ी हो जाती है। करीब सात आठ मिनट हो चुके हैं इसको उबलते उबलते। आपको दिख रही होगी थोड़ा सा इसमें थिकनेस आने लगी है। ये देखिए अब ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसको चेक करेंगे। मैं दोनों तरह से आपको चेक करके बताऊंगी। पहले उंगली और अंगूठे के बीच। अगर आपको चाशनी नहीं समझ में आती तो आप घर में किसी बड़े व्यक्ति से भी पूछ सकते हैं। हमें एक स्ट्रॉन्ग तार बनाना, एक तार की मतलब स्ट्रॉन्ग तार की चाशनी बनानी है। इसको थोड़ा सा ठंडा कर लें पहले, चाशनी को, काफ़ी गर्म है, फिर ही आप इसको छुएं। ये देखिए थोड़ी सी ठंडी हो गई है मेरी वैक्स चमचे पर। तो अब मैं उंगली से थोड़ा सा इसको उठाऊंगी और उंगली और अंगूठे के बीच कुछ इस तरह हम इसको चेक करेंगे। इस तरह आप चिपका कर देखें। ये देखिए कितना बढ़िया सा इसमें तार बनने लग गया है। आपको दिख रहा होगा बहुत ही स्ट्रॉन्ग तार बन गया है, मतलब परफेक्ट है। मैंने गैस बंद कर दी, नहीं तो ज़्यादा थिक हो जाएगी वैक्स। और अब मैं दूसरी तरीके से भी बता रही हूँ आपको। मैंने कटोरी में पानी ले लिया है और पानी में कुछ एक से दो ड्रॉप इसमें वैक्स डाल देंगे। ये देखिए मैंने वैक्स डाल दी है और वैक्स जैसी है वैसी की वैसी ही है, मतलब वैक्स मेरी एकदम परफेक्ट है। आप किसी भी तरह से आप वैक्स को चेक कर सकते हैं। ये बिल्कुल नहीं घुल रही है पानी में, मतलब हमारी परफेक्ट बन गई है वैक्स। आप हिलाकर भी देख लीजिए, लेकिन आपकी कहीं भी ये घुल नहीं रही है, आपकी वैक्स हिल नहीं रही है पानी में, वैसे के वैसे ही ड्रॉप है। तो वैक्स हमारी तैयार हो चुकी है। आप किसी भी तरह चेक कर कर देख सकते हैं इसको।
वैक्स को आप किसी भी डब्बे में सील पैक कर कर रख दें, ये वैक्स साल भर भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी, साल से दो साल भी ख़राब नहीं होती है। जब भी आप इसे यूज़ करें थोड़ी सी निवाई करें और तभी यूज़ करें। गरम गरम वैक्स स्किन पर बिल्कुल ना लगाएं। अगर आपने स्किन पर गरम वैक्स लगाई तो आपकी स्किन जल सकती है। जब भी यूज़ करें तो या तो किसी गर्म पानी के बर्तन में इसको रख कर गर्म कर सकते हैं या डायरेक्ट भी करें तो गुनगुना कर कर ही यूज़ करें। और जब भी वैक्स करें तो पहले कोई टैल्कम पाउडर लगाएं, उसके बाद ही आप स्किन पर वैक्स अप्लाई करें। ये लीजिए, मैंने आपको बहुत ही अच्छी इमली की वैक्स बनाकर बताई है। आप भी इस वैक्स को ज़रूर से ट्राई करके देखें, क्योंकि इस वैक्स को करने के बाद आपकी स्किन में एक अलग तरह की शाइन आती है। अगर आपकी कोई भी इस वैक्स के बारे में क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि कैसी लगी आपको मेरी वैक्स, क्योंकि ये कैसे भी हार्ड हेयर हो या कैसी भी ग्रोथ हो उसको बहुत इजीली निकाल देती है। मैंने आपको कर कर भी दिखाया है डेमो। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कीजिएगा। Thank you.